Make My Label free ready label for fashion brands from make my label dot in. जी हाँ दोस्तों, एकदम easy fast and instant print into your thermal printer. Size is 50 M M by 25 M M. आप गारमेंट्स के लिए लेबल बनाया है। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर गूगल खोल देंगे। गूगल के अंदर जाकर लिखना है make my label dot in. ये हमने वेबसाइट लॉन्च कर दी। इसके अंदर हमने यहाँ पर फूड कैटेगरी के और गारमेंट्स कैटेगरी के लेबल्स रेडी टू यूज़ बनाए हैं। यहाँ पर ये देखिए 50 M M by 25 M M roll, मतलब 2 इंच बाई 1 इंच का लेबल आता है, जो एक रो में दो लेबल आते हैं, वन इंटू टू। ये लेबल के लिए हमने फ्री टेम्पलेट बनाया है। यहाँ पर जस्ट क्लिक करना है। ये देखिए आपका ये लेबल आ गया। यहाँ स्टोर का नाम है, ये आपका नाम यहाँ पर आप लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख रहा हूँ मनन्स, तो स्टोर का नाम आ गया। आइटम का नाम यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि भाई ladies kurti with sleeves silk material. तो इस तरीके से ये देखो पूरा डिटेल आ जाता है। ये वर्ड रैप करके रखा हुआ है, दो लाइन तक आप इसके अंदर डेटा डाल सकते हो। बारकोड अपने आप बना लेगा सॉफ्टवेयर। ये बारकोड स्कैनेबल है दोस्तों। यहाँ पर आप जो भी एमआरपी है, एमआरपी लिख दीजिए 1550। तो ये देखिए ये एमआरपी आ गई। यहाँ पर ये साइज है, भाई लार्ज साइज मुझे लेना है तो मैं यहाँ लार्ज लिख दूंगा, मीडियम एक्सेल जो भी है वो यहाँ पर आ जाएगा। बारकोड आपके पास यदि है तो आप यहाँ पर वो नंबर भी डाल सकते हो। बारकोड डेटा ऑप्शनल, बाकी सॉफ्टवेयर अपने आप से बारकोड बना देगा दोस्तों। अब इसका प्रिंट निकालना है। प्रिंट निकालने से पहले हमको 50 mm बाई 25 mm की ये साइज है, तो वो साइज हमारे प्रिंटर के ड्राइवर में बनानी पड़ेगी। तो वो सेटिंग मैं जरा आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं कंट्रोल पैनल में चला जाता हूँ, इसको मिनिमाइज करता हूँ। ये रहा हमारा कंप्यूटर का कंट्रोल पैनल। ये सेटिंग जरा ध्यान से देखना। डबल क्लिक कर दिया। यहाँ पर मुझे कैटेगरी में स्मॉल आइकन करूँगा तो मुझे डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स करके मिलेगा। ये टैब को मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ। ये डिवाइसेस एंड प्रिंटर्स ओपन हो गया दोस्तों। यहाँ पर ये टीएससी, ये मेरा लेबल प्रिंटर है, तो इसके ऊपर राइट क्लिक करूंगा। आपका जो भी लेबल प्रिंटर है उसके अंदर पेज की साइज बनानी है। यहाँ पर मैं प्रिंटिंग प्रेफरेंसेस के ऊपर क्लिक करता हूं दोस्तों। यहाँ पर ये देखिए पेज सेटअप है। ये बाय डिफॉल्ट इतने पेजेस आते हैं जब ड्राइवर इंस्टॉल करते हैं। हमको हमारा पेज बनाना है तो मैं यहाँ न्यू बनाऊंगा। ये इंच के अंदर जा रहा है, मैं यहाँ लिख देता हूँ 50 M M by 25 M M.
और यहाँ पर ये विड्थ हालांकि 50 mm है तो मतलब दो इंच हो गया, ऐसे दो लेबल बाजू बाजू में आएंगे तो यहाँ पर तो चार इंच आ जाएगा। और हाइट में 25 mm मतलब एक इंच, यहाँ mm है तो आप 100 mm लिखना है और यहाँ पर 25 mm लिखना है। तो ये देखिए आपकी साइज आ गई 50 mm बाई 50 mm बाई 25 mm के दो लेबल बाजू बाजू में बन जाएंगे। यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ, अप्लाई कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो ये ड्राइवर के अंदर ये साइज बन गया। अब मैं फिर से मेरी वेबसाइट में चला जाऊंगा दोस्तों। ये मेरा मैटर रेडी है। मुझे यहाँ पर ये प्रिंट दिस पेज के बटन के ऊपर क्लिक करना है। ये देखिए इसको मैंने कैंसिल करके फिर से ओपन करूंगा। ये परफेक्ट, ये देखिए यहाँ पर ये बन के आ गया। बाजू बाजू में दो लेबल है, साइज बन गया। टीएससी, यहाँ मोर सेटिंग पे क्लिक करोगे तो आपको ये डिफॉल्ट साइज जो बनाई हुई है वो आपको दिखेगी। यदि नहीं है, लिस्ट में कुछ और साइज आ रही है तो आप यहाँ से मैन्युअली भी सिलेक्ट कर सकते हैं। एक लेबल मतलब एक कॉपी मतलब दो लेबल बनेंगे, दो करोगे तो चार आ जाएगा, मतलब बाजू बाजू में डुप्लीकेट होता जाएगा दोस्तों। बस अभी कुछ नहीं है, ये प्रिंट का बटन दबाने से आपका जो भी प्रिंटर है वो थर्मल प्रिंटर के अंदर सीधा इसका प्रिंट निकल जाएगा दोस्तों। आपने देखा कितना इजी है हमारी वेबसाइट पर से ये लेबल बनाना, ये बिल्कुल भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। जब तक ये बीटा वर्जन के अंदर चल रहा है आप इसका फ्री प्रिंटिंग यूज कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच दोस्तों। और कोई भी क्वेरी है तो आप हमें इसी वीडियो के नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिख सकते हैं या हमारा मोबाइल नंबर nine seven two seven nine triple five one four के ऊपर व्हाट्सएप पर मैसेज भेजकर ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। Thank you very much.